उत्राखंड मौसम विभाग ने पस्चिमी विक्छोब के सक्री होने के चलते 26 जनवरी को बारिस का पूरो अनुमान लगाया है जी हाँ मौसम निदेशक डौक्टर विक्रम सिंग के अनुसार पस्चिमी विक्छोब सक्री होने से उत्राखंड के परवती जनपदों में 26 जनवरी से बारिस और बर्फबारी हो सकती है जिसके अंतरगत उत्तरकासी, रुद्रप्रियाग, चमोली, बागेस्वर और पिथरगड में 3000 मीटर की उचाई पर हलकी बारिस और बर्फबारी के आसार है उत्राखंड के मैदानी जिलों में कोहरे की मार जारी है, जिसके चलते लोगों की ठंड से कपकपी छूट रही है हरिद्वार जिले में तो आज बुद्धुहार 24 जनवरी को भी सीत लहर के चलते विद्यालें एयों आगनबाडी केंद्रों को बंद रखा गया है वहीं चमपाव जिले के अंतरगत मैदानी इलाकों में 25 जनवरी तक विद्यालें में अवकास रहेगा उत्राखंड में सुस्क मौसम के बीच कडाके की ठंड जारी है, परवती चेतरों में पाला गिरने से सुबह साम हाड कपाने वाली ठंड पड़ रही है वहीं मैदानी चेतरों में कोहरे की मार से हाल बेहाल हैं खास कर हरिद्वार और उधमसिंग नगर जिले में घने कोहरे के कारण जन जीवन परभाविच चल ला है अगर बात करें उधमसिंग नगर जिले की तो यहां कुछ चेतरों में आज लंबे समय बाद थोड़ी बहुत धूब देखने को मिली है बने रहे पहाड से मैदान की हर खबर के लिए देभूमी दर्सन के सांथ